दोस्तों, आज की इस वीडियो में रिव्यू करने वाले हैं qned 80 जो कि 2023 का मॉडल है LG की तरफ से आने वाली। साथ ही साथ ये TV quantum dot and nano cell technology को मर्ज करके QNED technology बनाया गया, जिसमें आपको best colour and best detailing देखने को मिलेगी। एंड ये टीवी 4K 120 FPS के साथ आता है, जिसमें आप बेस्ट गेमिंग एक्सपीरियंस ले सकते हैं। साथ ही साथ कुछ एक्साइटिंग फीचर्स जैसे मल्टी व्यू का ऑप्शन मिलता है एंड यहाँ पे ऑफिस 365, LG channels, बहुत ऐसे फीचर्स इसमें ऐड की गई है जो कि पहले के लाइनअप में देखने को नहीं मिलता था। इस वीडियो में डिटेल में देखेंगे क्या कुछ नया इस टीवी में देखने को मिल रहा है। तो चैनल पे पहली बार आ रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर दीजिए ताकि रेगुलर अपडेट आपको मिलती रहे। मैं इसी तरह का unboxing and tech related video आप सभी के लिए लाता रहता हूँ। तो चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इस टीवी के डिज़ाइन को देखें तो ये टीवी बेजललेस डिज़ाइन के साथ आ रही है, थ्री सेट बेजललेस है। सेंटर में देखें तो यहाँ पे remote sensor and physical button provide किया गया है। साइड में देखें तो यहाँ पे QNED and LG की ब्रांडिंग की गई है। ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, इसकी थिकनेस काफ़ी कम है। पहले के जो टीवी आते थे उससे ये काफ़ी स्लिम टीवी है। साथ ही साथ जो इसका बॉर्डर है मेटेलिक बॉर्डर दिया गया है, मतलब इसकी बिल्ड क्वालिटी भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। स्टैंड देखें तो कुछ इस तरह का स्टैंड इसका प्रोवाइड किया गया है। अगर आप टेबल टॉप करते हैं तो यहाँ पे स्टैंड की बिल्ड क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी दी गई है। पोर्ट्स की बात करें तो यहाँ पे मिलता है चार HDMI, दो USB port, दो HDMI 4K 120 FPS को सपोर्ट करेगा। साथ ही साथ auto low latency mode, variable refresh rate and gaming के और भी फीचर्स को ये सपोर्ट करेगा। Optical, RF input, LAN port, almost ports में आपको किसी तरह का कमी देखने को नहीं मिलेगा, सभी तरह का पोर्ट्स यहाँ पे अवेलेबल है। कनेक्टिविटी में डुअल बैंड वाईफाई का सपोर्ट है, साथ ही साथ ब्लूटूथ वर्जन 5.0 के साथ देखने को मिल जाएगा। इसके रिमोट को देखें तो यहाँ पे मैजिक रिमोट देखने को मिलता है, बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। यहाँ पे कुछ हॉट्स की भी दी गई है। यहाँ पे गूगल असिस्टेंट के बटन को रिमूव कर दिया गया है क्योंकि जितने भी 2023 के LG TV है उसमें गूगल असिस्टेंट देखने को नहीं मिलता है। रिमोट की बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, इन हैंड फील काफ़ी बेस्ट है इस रिमोट की। आगे अगर बात करें इस टीवी की पिक्चर क्वालिटी के बारे में तो यहाँ पे मिलता है क्वांटम डॉट टेक्नोलॉजी, साथ ही साथ नैनो सेल को मर्ज करके ये QNED TV है जिसमें बेस्ट कलर, 100% कलर वॉल्यूम, साथ ही साथ नैनो सेल का टेक्नोलॉजी है जिसमें आपको मिलता है बेस्ट डिटेलिंग। दोनों को मर्ज करके बनाया गया है QNED technology, जिसके वजह से इसमें best of the best picture quality देखने को मिलेगी। ये टीवी फुल एरे एलईडी है, मतलब कि यहाँ पे लोकल डिमिंग जोन भी प्रोवाइड की गई है, जिसकी वजह से इस टीवी में ब्राइटनेस आपको काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलता है। 600 से 1000 के बीच में इसकी पीक ब्राइटनेस देखने को मिल जाती है। तो ओवरऑल ब्राइटनेस काफ़ी ज़्यादा है। इसके पैनल को देखें तो यहाँ पे 10 बिट का पैनल है जो कि आईपीएस के साथ आ रहा है। यहाँ पे व्यूइंग एंगल में किसी तरह का दिक्कत नहीं है। आप वाइडर एंगल से भी देखेंगे इस टीवी को तो किसी तरह का कलर लॉस नहीं होने वाला है। इस टीवी में 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है। अगर आप इस टीवी में हायर रिफ्रेश रेट वाला कोई भी वीडियो प्ले करते हैं तो आपको काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस मिलने वाला है। वहीं पे अगर हम बात करें इसकी क्वालिटी के बारे में क्योंकि ये टीवी आईपीएस पैनल के साथ आ रहा है, जिसकी वजह से इसमें प्रॉपर ब्लैक्स देखने को नहीं मिलेंगे, बट आपको ब्लैक्स काफ़ी अच्छे देखने को मिलते हैं। वीए पैनल जैसा यहाँ पे ब्लैक्स नहीं मिलता है, कॉन्ट्रास्ट भी उतना ज़्यादा अच्छा नहीं है। अगर आप इसे डार्क एरिया में देखेंगे, डार्क इन्वायरमेंट में देखेंगे, तो उस कंडीशन में क्या है कि आपको उतना ज़्यादा ब्लैक्स अच्छे देखने को नहीं मिलेंगे। कॉन्ट्रास्ट रेशियो भी इस टीवी का थोड़ा कम है। कंपेयर करें अगर हम वीए पैनल से, थोड़े से आपको डार्कर सीन में प्रॉब्लम हो सकता है। बाकी बात ब्राइटर सीन काफ़ी बढ़िया है इस टीवी का, डिटेलिंग काफ़ी अच्छी है, कलर काफ़ी बढ़िया है इस टीवी का। अपस्केलिंग की बात करें तो यहाँ पे मैंने एच डी चैनल को प्ले किया है, इसमें आपको प्रोसेसर भी अपग्रेड किया गया है जो कि अल्फ़ा सेवन सिक्स जनरेशन का प्रोसेसर दिया गया है। अपस्केलिंग काफ़ी बेहतरीन है इस टीवी की। मैंने इस टीवी में एच डी चैनल को प्ले किया, आप देख सकते हैं इसका अपस्केलिंग काफ़ी अच्छा निकल कर आ रहा है। कलर, डिटेलिंग, कॉन्ट्रास्ट सभी चीज़ें यहाँ पे परफेक्ट देखने को मिल रही है। स्मूथिंग की बात करें तो इस टीवी में जो आप नॉन फोर के वीडियो देखेंगे, जैसे कि एच डी चैनल या फुल एच डी वीडियो, तो उसकी जो फेस की स्मूथनेस है वो भी काफ़ी बेहतरीन देखने को मिलेगी। तो इस टीवी में अपस्केलिंग काफ़ी ज़्यादा अच्छा देखने को मिलता है। यहाँ पे मिलता है H D R, H D R ten pro and H L G का सपोर्ट। आप इसमें एच डी आर वीडियो को देखेंगे तो आपको बेस्ट एक्सपीरियंस मिलने वाला है। ओवरऑल पिक्चर क्वालिटी काफ़ी बेहतरीन है, कलर इसमें काफ़ी अच्छे देखने को मिलते हैं, डिटेलिंग भी काफ़ी अच्छी है, अपस्केलिंग काफ़ी बेहतरीन है। आप नॉन फोर के वीडियो को देखेंगे तो इसमें अपस्केलिंग काफ़ी अच्छा होता है, फेस का स्मूथनेस, डिटेलिंग सभी चीज़ें यहाँ पे परफेक्ट देखने को मिलेगी। वहीं पे अगर ये वी ए पैनल होता तो इसमें आपको डीप ब्लैक भी देखने को मिलती, बट ये I P S panel के साथ आ रहा है तो उसका एक एडवांटेज भी है। इसे वाइडर एंगल से देखेंगे तो किसी तरह का यहाँ पे कलर लॉस नहीं होने वाला है। ओवरऑल पिक्चर क्वालिटी इस टीवी का काफ़ी बेस्ट प्रोवाइड किया गया है। गेमिंग एक्सपीरियंस की बात करें तो यहाँ पे मिलता है four K one twenty F P S का सपोर्ट। इसमें आप फोर के वन ट्वेंटी में गेमिंग कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे variable refresh rate, auto low latency mode, H G I G and G sync, free sync का भी सपोर्ट मिल जाता है। तो गेमिंग एक्सपीरियंस आपको काफ़ी बेहतरीन मिलने वाला है इस टीवी में। आप एच डी आर गेमिंग करते हैं तो वो भी एक्सपीरियंस यहाँ पे अच्छा देखने को मिल जाएगा। आगे अगर हम बात करें साउंड क्वालिटी के बारे में तो इस टीवी में मिलता है टोटल आउटपुट 20 वाट का सपोर्ट, ए आई साउंड प्रो का सपोर्ट है जो कि वर्चुअली 5.1.2 चैनल में virtually 360 surround sound provide करता है। तो आइए एक साउंड सैंपल सुन के टेस्ट करते हैं किस तरह का इसका साउंड क्वालिटी है।
It's been a long time I've been waiting for you. Uh, I got my feelings up and it's just for you. I just need a little bit of time to breathe in and out. I just need a little bit of time.
दोस्तों, जैसा कि इसका साउंड क्वालिटी आपने सुना, साउंड क्वालिटी काफ़ी अच्छा है, उतना ज़्यादा लाउडर नहीं है क्योंकि ये काफ़ी स्लिम हो गया है टीवी, जिसकी वजह से लाउडनेस आपको उतना ज़्यादा नहीं मिलेगा। ए आई साउंड में अगर आप यूज़ करेंगे तो थोड़े से आपको डिस्टोर्शन सुनाई देगा 100 करने पे, बट इस टीवी को नॉर्मल मोड में सुनेंगे तो उतना ज़्यादा डिस्टोर्शन सुनाई नहीं देगा। 100 करने पे भी आपको काफ़ी अच्छी क्वालिटी प्रोवाइड हो जाती है। इसके ऑपरेटिंग सिस्टम एंड फीचर्स के बारे में बात करें तो यहाँ पे मिलता है वेब ओ एस 23 का सपोर्ट, जिसमें कुछ नए नए फीचर्स ऐड की गई है, जैसे ऑफिस 365 का सपोर्ट मिलता है, साथ ही साथ अपने लैपटॉप पीसी को भी एक्सेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको फीचर्स अपग्रेड किया गया, साथ में इसमें मल्टी व्यू का ऑप्शन मिलता है जिसमें आप दो स्क्रीन को एक साथ यूज़ कर सकते हैं। आप चाहते हैं कि एक तरफ अलग टेलीकास्ट चले, एक तरफ अलग टेलीकास्ट चले, तो वो भी कर सकते हैं। कैमरा कंपैटिबिलिटी भी है इस टीवी में, अगर आप वीडियो कॉल करना चाहते हैं तो गूगल मीट के द्वारा इसमें आप वीडियो कॉल भी कर सकते हैं। पिक्चर मोड में यहाँ पे 10 तरह का पिक्चर मोड दिया गया, जिसमें एक नया मोड यहाँ पे प्रोवाइड किया गया जो कि कस्टमाइजेबल मोड है। अपने हिसाब से कस्टमाइज करके मोड को यूज़ कर सकते हैं, किस तरह का आपको डिटेलिंग चाहिए, किस तरह का कलर देखना पसंद करते हैं, किस तरह का वाइट बैलेंस, तो अपने हिसाब से यहाँ कलर को कस्टमाइज करके उस मोड को सिलेक्ट करके यूज़ कर सकते हैं। बाकी बात 9 मोड जो है पहले जैसा ही है, जिसमें आपको फिल्म मेकर मोड भी देखने को मिल जाता है। साथ में एंड्रॉयड फ़ोन से कनेक्टिविटी करते हैं तो यहाँ पे स्क्रीन मिररिंग में किसी तरह का डिले, लैग वगैरह देखने को नहीं मिलेगा। वहीं पे बेस्ट एक्सपीरियंस देखने को मिलता है। साथ ही साथ Apple AirPlay and Apple HomeKit का भी सपोर्ट यहाँ पे दी गई है। वॉइस असिस्टेंट में गूगल असिस्टेंट को रिमूव कर दिया गया है, सिर्फ आपको देखने को मिलेंगे एलेक्सा एंड एलजी का खुद का एआई वॉइस असिस्टेंट। तो दो वॉइस असिस्टेंट है, आप दोनों वॉइस असिस्टेंट को यूज़ कर सकते हैं। ओवरऑल ऑपरेटिंग सिस्टम काफ़ी बढ़िया है, लैग वगैरह देखने को नहीं मिलेगा। ऐप ओपनिंग की बात करें तो यहाँ पे काफ़ी फास्ट रिस्पॉन्स देखने को मिल जाती है। एक्सपीरियंस वाइज इस ऑपरेटिंग सिस्टम में किसी तरह का दिक्कत देखने को नहीं मिलेगा। फाइनली अगर बात करें इसकी प्राइसिंग के बारे में तो इसका जो प्राइसिंग है 55 इंच वेरिएंट का, वो लगभग आपको 75 टू 72 के बीच में देखने को मिल जाएगा मार्केट में। मार्केट में अवेलेबल है, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। अगर मैं अपना ओपिनियन बताऊं इस टीवी के बारे में तो यहाँ पे कुछ चीज़ें बेस्ट है, कुछ चीज़ें यहाँ पे माइनस पॉइंट है। जैसे कि इसकी पिक्चर क्वालिटी काफ़ी बेस्ट है, कलर काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है, डिटेलिंग काफ़ी अच्छी है, अपस्केलिंग भी काफ़ी बेस्ट है। अगर आप इस टीवी में H D, full H D video को देखते हैं, अपस्केलिंग काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है, कलर्स काफ़ी अच्छे देखने को मिलेंगे। वहीं पे अगर आप इस टीवी में ब्लैक सीन को देखेंगे तो उतना ज़्यादा डीप ब्लैक देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि ये टीवी वी ए पैनल के साथ नहीं आ रहा है। इस टीवी में I P S panel use किया गया है। एंड यहाँ पे डिज़ाइन काफ़ी बढ़िया है इस टीवी का, क्योंकि ये स्लिम है तो आप वॉल पे लगाएंगे तो काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस मिलने वाला है। एंड साउंड क्वालिटी में किसी तरह का दिक्कत देखने को नहीं मिलेगा। बेस्ट गेमिंग एक्सपीरियंस भी इस टीवी में ले सकते हैं। तो ओवरऑल जिस प्राइस पॉइंट पे ये टीवी देखने को मिल रहा है, इस प्राइस रेंज में ये बेस्ट टीवी होने वाला है। तो आप इसको परचेस करना चाहते हैं तो मार्केट में अवेलेबल है, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा, आपका क्या ओपिनियन है इस टीवी के बारे में, आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। साथ ही साथ मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, वहाँ पे डायरेक्ट डीएम करके मुझे बता सकते हैं टीवी के बारे में कोई भी क्वेरी हो तो आप डायरेक्टली डीएम करके बता सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मैं मिलता हूँ इसके अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।